तो सांस मेरा फूल रहा है, पता नहीं क्यों आज वीडियो बनाते हुए बहुत ज़्यादा सांस फूल रही है मेरी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में हंसते और मुस्कुराते होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों की अक्सर ही बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आती है कि आप अपने बालों पे क्या लगाती हैं, तो उसकी जो आप कोई भी अगर ऑयल है या कोई भी चीज़ है तो वो हमारे साथ शेयर करें। तो मैंने ना पहले अभी आप सब जानते हैं कि स्टिकिंग भी करवाई हुई थी, उसकी वजह से बाल बहुत ज़्यादा रफ़ हो गया। और ये जो बाल आपको मैं अभी जो आज मैंने आके किए हैं वो इसीलिए किए हैं कि आप लोगों को दिखाऊं। ये अभी आधे बाल आगे हैं और आधे जो हैं वो अभी पीछे हैं मेरे बाल। तो मैं कौन सा ऑयल जो है वो यूज़ करती हूँ मैं आज आप सबके साथ शेयर करूँगी। और इसके अलावा जैसे कि अगर आपके बाल अच्छे होंगे तो जाहिर सी बात है हर कोई तारीफ़ करेगा आपकी कि माशाल्लाह से बहुत प्यारे। आजकल जो है ना लड़कियां कटिंग करवा देती हैं, बिल्कुल छोटे छोटे से बाल हैं, रफ़ हो जाते हैं जल्दी, जो है रूखे हो जाते हैं, या आपके सर में जुएँ, लीखें, खुश्की वगैरह कुछ भी इस तरह का हो जाता है, तो उस सब का इलाज जो है वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो आप लोगों ने ज़रूर जो है इस रेमेडी को नोट करना है। बहुत ही सस्ती और इजी सी यकीन करें रेसिपी है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। रेमेडी है या रेसिपी जो भी आप बोले, तो वो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलो जी, आज मैं सबको बता देती हूँ कि मैं कौन सा ऑयल जो है वो यूज़ करती हूँ, लगाती हूँ। सबको पता चल जाएगा, मेरे रिलेटिव्स को भी और आप सबको भी। और मुझे आप लोगों के साथ तो शेयर, किस किस ने ये शर्ट जो है वो पहचान ली है मुझे ज़रूर बताएं, बल्कि ना बताएं ना बताएं, जिनको नहीं पता उनको भी पता चल जाना है ना। तो है पर्दा डालना चाहिए। <laughs> तो पता चल गया होगा मेरी बहुत सारी बहनों को कि आज मैंने कौन सी वाली शर्ट पहनी है ना। तो खैर जी, आज मैं आपको अपने लंबे घने और खूबसूरत बालों का राज बताने जा रही हूँ। तो आप लोगों ने ये रेसिपी ज़रूर नोट करनी है और अपनी फैमिलीज़ में, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी बहनों के साथ और जिनसे आप प्यार करते हैं सबके साथ ये जो रेमेडी है उसको शेयर करिएगा। और जिनके बाल जो हैं झड़ते हैं या फिर कमज़ोर हो चुके हैं, रूखे हैं, जो दो मुँह वाले बाल होते हैं वो दो मुँहे बाल, अच्छा जी, खुश्की हो जाती है सर पे अक्सर जो है ना, अगर आपके सर पे जुएं नहीं होती तो आपके बच्चे जो कि स्कूल में जाते हैं, ये एक बहुत ही आम सी चीज़ है जो कि आप डेली नहाएं चाहे कुछ भी, अगर आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो किसी ना किसी सर से इधर उधर से जुएं जो है वो घर ले आते हैं। तो फिर जब घर आ जाती है, आप उनको डेली अगर कंघा वंगा नहीं करते हो तो वो फिर बड़ों के सर में भी आ जाती हैं, है ना। तो इसका बेहतरीन हल जो है वो सारा कुछ इन्हीं तेल में आपको मिलेगा। तो चलिए टाइम नहीं वेस्ट करते हुए तो हम अच्छा जी, तो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम बढ़ते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। तो ये बाल जो हैं, आप लोग सोचेंगे कि आपने मास्क फेस पे लगाया हुआ है और इसके अलावा बाल जो हैं वो दिखा रही हैं, तो बाल मैं इसलिए दिखा रही हूँ, बहुत सारी ख़वातीन ऐसी होती हैं जो कि बाल तो ज़ाहिर सी बातें नहीं दिखाते हैं, तो आपको वो रेमेडी बता देती हैं और आप उन पर अमल कर लेते हैं। लेकिन ये मैं आपको अभी देखें, स्टिकिंग के बाद जो है वो बाल बहुत ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं, टूटने लगते हैं और इसके अलावा बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि बाल बहुत ही खूबसूरत हैं माशाल्लाह से। अभी हालांकि मैंने जो है ना इसमें कोई स्ट्रेटनिंग वगैरह नहीं की हुई है, यकीन करें कुछ भी नहीं किया हुआ। सिंपल जैसे हम लोग डेली शावर वगैरह लेते हैं तो उसी तरह से मैंने कंघा वंगा करके सिंपल आपके सामने जो है ना वो खड़ी हुई हूँ। और चलिए अभी अपनी रेमेडी की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पे मैंने तीन किस्म के जो ऑयल हैं वो ले लिए हैं। तो ये जो रेसिपी है, सॉरी रेसिपी ही निकलता है क्योंकि मैं कोई रेमेडीज़ वगैरह तो शेयर नहीं करती हूँ, हमेशा मैं आप लोगों के साथ जो है अपनी रेसिपीज़ ही शेयर करती हूँ। तो आज जो है ना आप सबकी काफ़ी सारे मुझे कमेंट्स आते रहते हैं कि इनके लिए जो पुराने व्लॉग्स हैं उन पर भी अक्सर कमेंट्स आ रहे होते हैं कि आप प्लीज़ बालों पे क्या लगाती हैं हमारे साथ शेयर करें, बालों पे क्या लगाती हैं हमारे साथ शेयर करें। तो फाइनली आज जो है मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें जो आपको ऑयल दिख रहा है ये है जी सरसों का जो ऑयल है वो, और इसके अलावा हमें चाहिए यहाँ पे ये जो नीम का ऑयल है ये। अच्छा, इनके लिए मैंने ये दो कप यहाँ पे रखे हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूँ ये जो ऑयल है हमारे घरों की ये नानियाँ दादियाँ और ये बहुत ही पुराना जिसे कहते हैं ना कि एक ये टोटका है या समझ ले कि ये रेमेडी है बहुत ही पुरानी, ठीक है ना। चाहे आपके बाल जो हैं वो सफ़ेद हो रहे हैं या टूट रहे हैं, कमज़ोर हो रहे हैं, रूखे हो रहे हैं, कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आपने सिर्फ ये यकीन करें घर में रखना है। इसके अलावा इसका जो है ना सर में जुएँ हो जाती हैं, लीखें हो जाती हैं, बच्चे जो हैं उनके बाल आपको दिल करता है कि बड़े बड़े रखें, लेकिन आप लोग बच्चों को स्कूल भेजते हो फिर आप बच्चों में ज़ाहिर सी बात है जुएँ हो जाती हैं तो फिर आप फ़ौरन से उनकी कटिंग करवा देते हैं ना। तो ये जो ऑयल है, अब आप लोग कहेंगे कि ये बहुत ज़्यादा लगता है तो हम अपने बच्चों के सर पे नहीं लगा सकते या हम अपने सर पे भी नहीं लगा सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ये जो दूसरे दो ऑयल हैं मिक्स किए हैं तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ ताकि आपको ना पता चल जाए ये इतना ज़्यादा नहीं लगेगा। यकीन करें बहुत ही अच्छी जो ये वाली जो रेमेडी है, आप लोग ज़रूर जो है ना इसको ट्राई करिएगा। तो ये मैं आपके सामने ही इसमें डाल रही हूँ। एक कप भर कर जो है ना आपने इसमें ले लेना है तारा मीरे का तेल, ठीक है। तो अल्लाह करे इस कप में जो है वो नज़र आ जाए अच्छे से। और दूसरा जो है आपने यहाँ पे ले लेना है नीम का ऑयल। अच्छा, नीम का ऑयल जो है ना वो इससे कम जाएगा, जो आपने तारा मीरे का ऑयल लिया है ना उससे थोड़ा कम जाएगा, और जो सरसों का ऑयल है वो इन दोनों से ज़्यादा जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से करके आपने अपनी जो रेसिपी है इसको तैयार करना है, सॉरी रेमेडी को। तो ये देख लें एक दफ़ा आप करीब से कि आपको अंदाज़ा हो जाए। भरकर हम लोगों ने ले लिया है तारे मीरे का ऑयल, और उससे कम ले लिया हम लोगों ने ये वाला नीम का ऑयल, और उससे ज़्यादा तारे मीरे से ज़्यादा हमने लेना सरसों का। इससे क्या होगा कि एक तो आपको लगेगा नहीं, ये जो तारा मीरे का तेल है चुभता है बहुत ज़्यादा, बच्चों को भी बड़ों को भी, तो ये चुभेगा नहीं, है ना। तो ये सारी चीज़ें अभी हम इसको मिक्स करते हैं।
अच्छा जी, तो अभी हम इसमें मिक्स करते हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने एक सोचा कि एक <laughs> थंबनेल बना लूँ ये डालकर, ठीक है ना। तो अब हम इसको मिक्स करेंगे। और ये मैंने एक खाली बोतल जो है वो सरसों के तेल की पास ही रख ली थी, मैंने सोचा कि ये मिक्स करके ना इसी में डाल दूँगी। बच्चों के सर में लगाती हूँ अक्सर जो है अपने सर में। माशाल्लाह से आप लोग देखते हैं कि मेरे जो बच्चों के बाल हैं वो भी बहुत ही खूबसूरत हैं और सभी बोलते हैं, बल्कि ट्यूशन जाते हैं बच्चे या स्कूल जाते हैं तो सब बोलते हैं कि आप लोग बालों में क्या लगाते हो। माशाल्लाह सब भाइयों के बाल बहुत अच्छे हैं, हालांकि इनके पापा के बाल बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। तो ये मैं अभी थोड़ा सा इसमें मिक्स करती हूँ, फिर बाकी जो है इसमें ऐड कर दूँगी, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये जो बनाकर घर में रख लेना ये ऑयल, ठीक है। तो ये ऑयल यकीन करें बहुत ही बेहतरीन है आपके बालों के लिए कि अगर बालों में सफ़ेदी आ चुकी है, क्योंकि बहुत कम एज में बालों में सफ़ेदी आ जाती है, उसके अलावा आपके बालों में खुश्की हो जाती है, गंजपन जल्दी आ जाता है। ये तो बहुत पुराना और सदियों से आजमूदा नुस्खा है जो तारे मेरे का तेल है। इसमें जो नीम का तेल हम लोगों ने डाला है ना, आप सब जानते हैं कि अक्सर सर में दाने निकल आते हैं, हारिश होती है, ज़ख़म बन जाते हैं, इसलिए वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा उसमें आपके अगर सर पे ज़ख़म हो जाते हैं, ठीक है। बड़े बाल होने की वजह से, हारिश होने की वजह से, सर में कैचर लगाने की वजह से अगर आपके बालों में सर में ज़ख़म हो गया तो वो लगाएँ, ठीक है। तो मैं रेमेडीज़ शेयर नहीं करती हूँ, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी हूँ। तो मैं आप सबको यही बताना चाह रही हूँ कि ये ऑयल मैं घर में, और मेरी अम्मी नानी माशाल्लाह, मेरी नानी माँ के बाल बहुत खूबसूरत थे और मेरी हालाओं के बाल देखें आप माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। मेरी अम्मी के बाल आज भी माशाल्लाह से उनकी टांगों तक जो है ना वो हैं। तो माशाल्लाह माशाल्लाह सबके बाल बहुत ही प्यारे हैं। और मेरी अम्मी के इस उम्र में आके अब आकर बाल जो हैं वो हल्के से यहाँ से सफ़ेद होना शुरू हुए हैं, वरना उनके बाल माशाल्लाह से अभी तक काले थे। तो यही ऑयल है जो वो यूज़ करते हैं और सब हम घरों में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये वाला ऑयल आपने बनाकर लाजमी घर में रख लेना है, बहुत हेल्प करेगा। तो लें जी, हमारा जो ऑयल है वो बन चुका है। तो इंशाल्लाह मैं अब नेक्स्ट आपके साथ अपने व्लॉग में मिलूँगी। और इसके अलावा मैंने, मेरी बहनों ने कहा था कि वाइटनिंग क्रीम जो आप बनाएंगी वो ज़रूर शेयर करिएगा। ईद से पहले जो है वो हम लोगों ने रंग गोरे करने हैं, तो माशाल्लाह से रंग हम सबके ही बहुत खूबसूरत हैं, आपके भी और हमारे भी। हमें ज़रूरत ही है इन क्रीमों की, लेकिन फिर भी बच्चियाँ जो हैं अक्सर वो कहती हैं कि भाई कोई क्रीम ऐसी शेयर कर दें या फिर कुछ भी इस तरह से ना। मैं कोई वो इतने ज़्यादा फार्मूले वगैरह तो शेयर नहीं करूँगी, लेकिन जो क्रीम आपको नुकसान ना दे और आपका कलर भी अच्छा करे वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, ठीक है जी। तो आज इंशाल्लाह देखती हूँ ये वीडियो अगर मैं आज अपलोड करती हूँ तो आज है शब बारात की रात भी, तो दुआओं में आप सबने याद रखना है। इंशाल्लाह मैं आप सबके बहनों को जो है वो दुआओं में याद रखूँगी। बहुत सारी बहनें कहती हैं कि हमारे नाम के साथ हमें दुआओं में जो है ना वो याद रखिएगा, तो इंशाल्लाह मैं आप सबको जो है ना वो दुआओं में याद रखूँगी, आपने भी दुआओं में याद रखना है, ठीक है। तो मिलते हुए इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी अच्छे से व्लॉग में। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।